हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल स्वास्थ्य के एजुकेटर में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं पाल वंश के तीसरे शासक देवपाल के बारे में। तो दोस्तों, जिसने मेरे Part-1 की वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक हम दे देंगे, तो आप लोग देख लीजिएगा। अगर आप Part-1 की वीडियो नहीं देखेंगे तो आपको Part-2 की Part-2 नहीं समझ में आएगा। तो दोस्तों, मैंने आपको गोपाल के बारे में पढ़ाया था जो पाल वंश का संस्थापक था, और उसके बाद उसके पुत्र धर्मपाल के बारे में पढ़ाया था। अब तीसरा शासक है पाल वंश का तीसरा देवपाल। तो दोस्तों, ये जो था पाल वंश का सबसे अधिक शक्तिशाली शासक था। इसने अपना साम्राज्य का विस्तार अपने पूर्वजों से ज़्यादा किया था और इससे शक्तिशाली शासक ये या यूं कहें कि कोई था ही नहीं पाल वंश में। तो दोस्तों, देरी न करते हुए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, देवपाल ने शासन कब से किया? 810 ईस्वी से 850 ईस्वी तक इसने शासन किया। दोस्तों, इस पिता का नाम तो दोस्तों आपको पता ही होगा, धर्मपाल। माता का नाम क्या था? माता का नाम रन्ना देवी, जो राष्ट्रकूट वंश की कन्या थी। तथा इसके खालिम देवपाल के खालिमपुर लेख से हमें क्या जानकारी मिलती है? देवपाल के खालिमपुर लेख से हमें जानकारी मिलती है कि त्रिलोचन पाल नामक उसका एक बड़ा भाई भी था, किंतु धर्मपाल के जीवन काल में ही उसकी मृत्यु हो चुकी थी। मतलब इसके पिता के ही, जब पिता इस देवपाल के पिता जो थे धर्मपाल जिंदा थे, तभी उसके बड़े भाई त्रिलोचन पाल की मृत्यु हो चुकी थी। तो दोस्तों, देवपाल की उपाधियां का कौन कौन सी थी? तो परमेश्वर, परम भट्टार, भट्टार, परम भट्टारक, महाराजाधिराज। और दोस्तों, मुंगेर लेख से हमें क्या जानकारी मिलती है? देवपाल के मुंगेर लेख से हमें जानकारी मिलती है कि विंध्य पर्वत तक कम्बोज तक सैनिक अभियान किया देवपाल ने। मुंगेर लेख से हमें, देवपाल के मुंगेर लेख से हमें जानकारी मिलती है कि विंध्य पर्वत तथा कम्बोज तक उसने सैनिक अभियान किया था। नारायण पाल के समय के बादल लेख से हमें क्या जानकारी मिलती है? तो नारायण पाल के समय के बादल लेख से हमें जानकारी मिलती है कि देवपाल की विजयों, विजयों पर कुछ प्रकाश पड़ता है। बादल लेख से हमें जानकारी मिलती है कि देवपाल की जो विजय है उससे संबंधित हमें जानकारी प्राप्त होती है। और क्या बताया गया? और बताया गया है कि उसका एक योग्य अमात्य दर्पानी भी दर्पानी था, जो धर्मपाल के अमात्य वीरदेव का पुत्र था। तो दोस्तों, आगे की तरफ बढ़ते हैं। भागलपुर लेख से हमें क्या जानकारी मिलती है? तो भागलपुर लेख से हमें जानकारी मिलती है कि देवपाल के भाई तथा सेनापति जयपाल के सामने उत्कल का राजा अपनी राजधानी छोड़कर भाग गया तथा असम नरेश ने उसकी आज्ञा का पालन करते हुए अपने राज्य का शासन किया।
तो दोस्तों देवपाल का जो भाई था और सेनापति जयपाल था उसके उसके सामने जो है उत्कल के राजा ने अपनी राजधानी छोड़ के भाग गया तथा असम नरेश ने उसकी और असम नरेश जो थे उनकी आज्ञा का पालन करते हुए अपने राज्य का शासन किया। तो यह हमें जानकारी भागलपुर लेख से हमें प्राप्त होती है। तो दोस्तों आगे की तरफ पढ़ते हैं कि देवपाल ने गुर्जर प्रतिहार वंश के रामभद्र तथा भोज को भी पराजित किया था। देवपाल ने गुर्जर प्रतिहार वंश के रामभद्र तथा भोज को भी पराजित किया था। तिब्बती लेखक तारानाथ देखिए क्या जानकारी हमें प्रदान करते हैं। तिब्बती लेखक तारानाथ कहते हैं कि देवपाल द्वारा उड़ीसा की पुष्टि करते हैं। तिब्बती लेखक के अनुसार देवपाल ने उड़ीसा की भी विजय की थी। तो आगे की तरफ बढ़ते हैं। देवपाल का मुंगेर लेख, देवपाल का मुंगेर लेख। अभी दोस्तों मुंगेर लेख में ये भी बताया गया था कि विंध्य पर्वत तथा कंबोज तक इसने सैनिक अभियान किया था। और दूसरी जानकारी यह मिलती है हमें मुंगेर लेख से कि देवपाल ने सेतुबद्ध रामेश्वर तक के प्रदेश पर शासन किया था। दोस्तों मुंगेर लेख से हमें क्या क्या जानकारी प्राप्त हुई? उसके सैनिक, देवपाल के सैनिक अभियान की हमें जानकारी मिलती है तथा सेतुबंध रामेश्वर तक के प्रदेश पर शासन किया, इस बात की हमें जानकारी प्रदान होती है। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। देवपाल ने कामरूप के राजा भास्कर वर्मा को पराजित किया था। तो दोस्तों भास्कर वर्मा जो था एक निर्बल शासक था, या या हम लोग कह सकते हैं देवपाल अपने वंश का महानतम शासक था। दोस्तों मैंने आपको पहले बताया था कि ये अपने वंश का सबसे सर्वश्रेष्ठ शासक था, जिसके नेतृत्व में पाल साम्राज्य अपने उत्कर्ष की पराकाष्ठा पर पहुंच गया। अब देखिए प्रभाव उसका कहाँ कहाँ था, तो देवपाल का प्रभाव असम, उड़ीसा, सुदूर दक्षिण में व्याप्त हो गया। उड़ीसा पर अधिकार देखिए इसकी पुष्टि किसने की थी? तिब्बती लेखक तारानाथ ने की थी, अभी मैंने आपको पढ़ाया। अब प्रशासन के कार्यों में उस प्रशासन के कार्यों में उसने अपने योग्य तथा अनुभवी मंत्रियों दर्भ पानी और केदार मिश्र से प्राप्त सहायता प्राप्त की थी। किससे प्राप्त की थी? अपने अनुभवी अपने योग्य तथा अनुभवी मंत्रियों दर्भ पानी और केदार मिश्र से सहायता प्राप्त की थी। आगे की तरफ बढ़ते हैं। आगे हमारा है सैनिक विजयों में प्रमुख सहायक कौन हुआ करता था? सैनिक विजयों में प्रमुख सहायक का चचेरा भाई जयपाल हुआ करता था। तो दोस्तों हमें अभी भागलपुर लेख से, देवपाल के भागलपुर लेख से यही जानकारी मिलती है कि देवपाल के भाई और सेनापति जय जयपाल ने उत्कल के राजा को राजधानी छोड़कर भाग गया था। सामने ही इनके सामने इनको देख के ही भाग गया था, युद्ध की तो जरूरत ही नहीं पड़ी थी। दोस्तों धर्म की बात करें अगर देवपाल के, तो देवपाल का धर्म बौद्ध या मतानुयायी था। अपने पूर्वज की बात ये भी बौद्ध धर्म को मानने वाला था। तो दोस्तों आगे की तरफ बढ़ते हैं।
तो दोस्तों आगे लेखों में देवपाल को भी परम सौगत कहा गया है। तो दोस्तों इसका मतलब ये था कि, कि इसके जो पिता थे धर्मपाल, उनको भी परम सौगत कहा गया था। तो दोस्तों आगे की तरफ बढ़ते, तारानाथ देवपाल को बौद्ध धर्म की पुनः स्थापना करने वाले भी कहते हैं। तो तारानाथ इनको बौद्ध धर्म की पुनः स्थापना करने वाले कहते हैं। तारानाथ कौन है दोस्तों? तो तारानाथ तिब्बती लेखक, आपको दोस्तों मैंने बताया। दोस्तों कुछ विद्वानों के अनुसार देवपाल ने ओदंतपुरी बिहार के प्रसिद्ध बौद्ध मठ का निर्माण करवाया था। तो जो दोस्तों देवपाल के विषय में ये जानकारी मिलती है, तो देवपाल ने ओदंतपुरी बिहार में एक प्रसिद्ध बौद्ध मठ का भी निर्माण करवाया था। तो जा दोस्तों आगे बढ़ते हैं, जावा के शैलेंद्रवंशी शासक बालपुत्र देव के अनुरोध पर देवपाल ने उसे नालंदा में एक बौद्ध विहार बनवाने के लिए पांच गांव दान में दिए थे। तो दोस्तों ये भी पूछा जा सकता है कि देवपाल ने किसे नालंदा में एक बौद्ध विहार बनवाने के लिए पांच गांव दान में दिए थे? तो जावा के शैलेंद्रवंशी शासक बालपुत्र देव के अनुरोध पर। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, देवपाल ने नगरहार जलालाबाद के प्रसिद्ध विद्वान वीरदेव का सम्मान किया। तो दोस्तों ये भी हमारा क्वेश्चन बन सकता है कि देवपाल ने किस विद्वान का सम्मान किया? तो नगरहार जलालाबाद के प्रसिद्ध विद्वान वीरदेव का सम्मान किया था तथा उसने उन्हें नालंदा महाविहार का अध्यक्ष भी बनाया था। तो वीरदेव को नगरहार के नगरहार के प्रसिद्ध विद्वान वीरदेव का सम्मान भी किया तथा उन्हें नालंदा महाविहार महाविहार का अध्यक्ष भी बनाया था देवपाल ने। तो दोस्तों आगे, तो देवपाल के लेख जो है दोस्तों कहाँ से प्राप्त हुए? तो नालंदा तथा उसके सीमावर्ती क्षेत्र से देवपाल के लेख प्राप्त होते हैं। तो दोस्तों देवपाल का जो शासन था वो 40 वर्षों का शासन था। इससे बंगाल के इतिहास में शांति एवं समृद्धि का काल रहा है। देवपाल ने 40 वर्षों तक शासन किया, जिससे बंगाल में जो है इतिहास में शांति एवं समृद्धि का काल रहा है जो। तो दोस्तों वीडियो के देखने के साथ साथ हमारे चैनल स्वास्थ्य एजुकेटर को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबा दें, लाइक भी करते चले, शेयर करते चले, कमेंट करते चले। तो दोस्तों आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं देवपाल के उत्तराधिकारियों के बारे में तथा पाल साम्राज्य विनाश के। तो दोस्तों उत्तराधिकारी के साथ साथ ही देवपाल के बाद तो दोस्तों जो काल पाल वंश का जो था वो अवनति काल प्रारंभ हो गया था। तो दोस्तों पढ़ते हैं देवपाल के उत्तराधिकारी के बारे में। तो देवपाल का जो उत्तराधिकारी है कौन हुआ? तो विग्रह पाल हुआ, जिसने 850 से आठ ईस्वी तक शासन किया। और विग्रह पाल का जो उत्तराधिकारी था, विग्रह पाल का उत्तराधिकारी कौन हुआ? तो नारायण पाल हुआ। तो दोस्तों आपको बताना चाह रहे हैं कि ये जो विग्रह पाल था, ये जो सन, इसने क्या होता है, संन्यास ग्रहण कर लिया था। तो इसने जल्द ही अपने पुत्र नारायण पाल को शासन काल शासन पाल वंश का पाल वंश की गद्दी पर बैठा दिया था। जो और दोस्तों जो नारायण पाल था वो भी कोई गद्दी के प्रति, पाल वंश की गद्दी के प्रति कोई उत्सुक नहीं था। तो उसको भी युद्ध युद्ध में ये सब में ज्यादा ज्यादा लोभ नहीं था, या, या, या यूं कहें कि उसको पसंद नहीं था जमन्ना। वो अभी अपने पिता के बाद ही सन्यासी ग्रहण करने वाला था। तो लेकिन किसी तरह नारायण पाल ने क्या किया, नारायण पाल का राज्य केवल बंगाल के एक भाग में संकुचित हो गया, परंतु शासन के अंत में किसी प्रकार मगध तथा उत्तरी बंगाल पर पुनः अधिकार स्थापित कर सकने में सफल सफलता प्राप्त कर लिया। तो दोस्तों जो नारायण पाल था वो उसको राज्य के प्रति ज्यादा मोह तो था नहीं, तो दोस्तों लेकिन उसने शासनकाल के अंत में जो क्या किया, उसने किसी प्रकार मगध तथा उत्तरी बंगाल को पुनः अपना अधिकार स्थापित करने पर सफलता प्राप्त कर ली। तो दोस्तों नारायण पाल की मृत्यु कब हुई थी? तो दोस्तों नारायण पाल की मृत्यु 908 ईस्वी के लगभग हुई थी। कब हुई थी? 908 ईस्वी के लगभग। तो दोस्तों नारायण पाल की मृत्यु कब हुई थी? तो 908 ईस्वी के लगभग हुई थी। कब हुई थी? 908 ईस्वी के लगभग। तो दोस्तों ये जो सन है इसको याद करते चले, क्योंकि ये एमसीक्यू रूप में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। तो आजकल की जो परीक्षाएं हो रही हैं वो अब जान ही रहे हैं कि एमसीक्यू बेस्ड हो गई हैं ज्यादातर परीक्षा। एक परीक्षा जो होती है वो थ्योरेटिकल होती है, तो दूसरी एमसीक्यू हो गई है। तो दोस्तों इसी तरह आप वीडियो को ध्यान से देखें, क्योंकि आपके आगे के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आगे की तरफ पढ़ते हैं कि 908 ईस्वी से 988 ईस्वी तक के 80 वर्षों के समय में तीन राजाओं ने किया। 908 से 988 ईस्वी में जो 80 वर्ष का जो समय था उसमें तीन राजाओं ने शासन किया है पाल वंश के। तो पाल वंश की गद्दी को संभाला। तो पहले राज्यपाल ने, दूसरा हुआ गोपाल गोपाल द्वितीय हुआ, फिर तीसरा विग्रह पाल द्वितीय हुआ ने पाल वंश में शासन किया 80 वर्षों तक। इन तीनों ने 80 वर्षों तक पाल वंश में शासन किया। तो दोस्तों जो राज्यपाल था, गोपाल द्वितीय था, ये जो थे निर्बल शासक थे। हाँ, विग्रहपाल भी द्वितीय को भी कुछ वो भी इस निर्बल ही शासक था, ये भी कह सकते हैं वो भी इस निर्बल शासक था। लेकिन उसने जो है थोड़ा सा अपने शासन के प्रति संभालने के लिए कुछ वर्क किया हुआ है। जो ये दो शासक थे राज्यपाल गोपाल द्वितीय, इनके विषय में तो हमें कोई भी जानकारी प्राप्त नहीं होती है। तो दोस्तों जो जानकारी प्राप्त होती है वो हम आपके सामने। तो दोस्तों आगे पढ़ते हैं। बंगाल के पाल राज्य के भीतर ही दो स्वतंत्र वर्षों वंशों ने अपनी सत्ता स्थापित की तथा पश्चिम बंगाल में कंबोज तथा पूर्वी बंगाल में चंदवंश। तो दोस्तों ये जो तीन राजा थे, इन तीनों के निर्बल पड़ जाने पर जो बंगाल के बंगाल के पाल राज्य के भीतर दो स्वतंत्र वंशों ने क्या की, अपनी अपनी स्वतंत्रता स्थापित कर दी। तो पश्चिम बंगाल की तरफ कंबोज लोगों ने की थी और पूर्वी बंगाल की तरफ चंद्रवंश नामक वंश ने अपनी स्वतंत्रता स्थापित कर दी थी। तो दोस्तों अब देखते हैं, तो ये दोनों तो राजपाल और गोपाल द्वितीय तो निर्बल थे, तो उन्होंने उतना ध्यान दिया नहीं अपने शासन के। अब विग्रहपाल जब द्वितीय का समय आता है शासन करने का, के समय तक आते आते पालों का बंगाल पर से शासन समाप्त हो गया तथा अब पालवंशी शासक केवल बिहार में शासन करने लगे। तो दोस्तों जितना भी राज्य देवपाल ने जीता था या अपने साम्राज्य जितना विस्तार किया था वो सब उड़ीसा हो गया, उड़ीसा, असम, ये सब इनके हाथ से चला गया। बचा क्या था? केवल बिहार बचा। ये जो तीन शासक थे, राज्यपाल और गोपाल द्वितीय, विग्रहपाल, इतने निर्बल शासक थे कि इन्होंने अपने राज्य की तरफ ध्यान ही नहीं दिया। तो दोस्तों और विग्रहपाल द्वितीय का जब शासन का समय आया तो पाल वंश शासक जो केवल बिहार तक ही रह गया,
चाय पियो भैया।
पाल वंश तक रह गया था। तो विग्रहपाल द्वितीय के जब शासन का आया तो, तो बंग सिर्फ उसका राज बिहार तक ही सीमित रह गया। तो दोस्तों आगे पढ़ते हैं, विग्रहपाल द्वितीय के बाद जो है पाल वंश की गद्दी पर महिपाल प्रथम जैसा एक शक्तिशाली शासन आसीन हुआ। तो पुनः जो है एक और शक्तिशाली शासक आता है देवपाल के बाद महिपाल प्रथम इसको कहेंगे, क्योंकि इसके बाद भी अभी महिपाल द्वितीय आएगा। तो दोस्तों इसलिए इसका नाम महिपाल प्रथम रखा। तो महिपाल ने क्या किया, महिपाल पुनः अपने वंश की प्रतिष्ठा स्थापित करने में जुट गया। जैसे ही उसको गद्दी प्राप्त होती वैसे ही वो अपने साम्राज्य की वंश की प्रतिष्ठा को स्थापित करने में जुट गया। विग्रहपाल द्वितीय भी कुछ कर नहीं पाए थे, क्योंकि वो जब तक आए थे तब तक ही पूरे सब कुछ उनका साम्राज्य जा चुका था, केवल बिहार बचा हुआ था, बिहार का पोर्शन बचा हुआ था। तो दोस्तों आप पढ़ते हैं, महिपाल ने शीघ्र ही बंगाल के विद्रोहियों का दमन कर संपूर्ण उत्तरी तथा पूर्वी बंगाल को जीत लिया और उसने कंबोजों को बंगाल से बाहर दिया। तो दोस्तों बताया तो नहीं था कि राज्यपाल और गोपाल द्वितीय के समय में दो दो वंश थे जिन्होंने अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी थी। तो वो कौन थे? कंबोज थे और एक एक कोई और वंश था। दोस्तों अभी आगे पढ़ते हैं, उत्तरी बंगाल के बानगढ़ से उसके शासन काल के नौवें वर्ष का हमें लेख मिलता है, जिसमें कहा गया है कि उसने सभी, उसने किसने, महिपाल ने, महिपाल प्रथम ने, महिपाल प्रथम ने सभी शस्त्रों को मारकर उनसे अपना पैतृक राज्य पुनः छीन लिया, जिन्होंने अपना अधिकार न होते हुए भी अपने बाहुबल के गर्व से उस पर अधिकार कर लिया था। तो दोस्तों महिपाल ने जितना भी राज्य छीन लिया था, ये दोनों वंशों जो उन्होंने इस अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी थी, उन दोनों को हरा कर अपना जितना भी, जितने भी शासक आए और जितने जिसने इसके अपने पूर्वज के साम्राज्य को जो जीता था उसको इसने क्या किया, वापस उसमें पुनः अपना अधिकार कर लिया था महिपाल प्रथम ने।
आगे की तरफ दोस्तों पढ़ते हैं, उत्तरी तथा दक्षिणी बिहार से भी महिपाल के शासनकाल के कई लेख मिलते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन आ सकता है कि महिपाल के शासनकाल के लेख कहाँ से प्राप्त होते हैं, तो उत्तरी तथा दक्षिणी बिहार से आप लिख सकते हैं। और दोस्तों ये, ये पूछेगा कि ये लेख कहाँ मिलता है, तो आप लिखेगा कि अपने सभी शत्रुओं को मारकर उनसे अपना पैतृक राज्य पुनः छीन लिया, जिन्होंने अपना अधिकार ना होते हुए भी अपने बाहुबल के गर्व से उस पर अधिकार कर लिया था। तो दोस्तों ये लेख उत्तरी बंगाल के बानगढ़ से उसके शासनकाल के नौवें वर्ष के लेख में मिलता है, जिसमें ये चीज महिपाल प्रथम को कहा गया है। तो दोस्तों आगे की तरफ बढ़ते हैं। सारनाथ लेख प्राप्त होता है एक हजार छब्बीस ईस्वी का, जिसमें काशी, काशी क्षेत्र पर उसके अधिकार का सूचक में प्राप्त होता है। सारनाथ लेख से पता चल रहा है कि महिपाल प्रथम ने काशी क्षेत्र पर भी अपना अधिकार कर लिया था। महिपाल प्रथम देवपाल के पश्चात जो है पाल वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली राजा सिद्ध हुआ। तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था कि पाल वंश का देवपाल के बाद महिपाल प्रथम ने ही पाल वंश के सर्वाधिक शक्तिशाली राजा जो है सिद्ध हुआ था या गद्दी को संभाला था। तो आगे पढ़ते हैं, एक हजार तेईस ईस्वी के लगभग महिपाल प्रथम को राजेंद्र चोल प्रथम के हाथों पराजित होना पड़ा। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आ सकता है, महिपाल प्रथम को राजेंद्र चोल ने राजेंद्र चोल प्रथम के हाथों कब पराजित होना पड़ा, तो एक हजार तेईस ईस्वी में। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट की तरह आगे की तरफ बढ़ते हैं। महिपाल ने एक हजार अड़तीस ईस्वी तक शासन किया था। कब तक किया था? एक हजार अड़तीस ईस्वी तक शासन किया था। तो महिपाल की मृत्यु के बाद जो है पाल वंश की अवनति प्रारंभ हो गई थी। और महिपाल का जो उत्तराधिकारी कौन हुआ, तो महिपाल का उत्तराधिकारी जयपाल हुआ, जिसने एक सौ अड़तीस ईस्वी से एक सौ पच्चीस ईस्वी तक शासन किया था। और जयपाल की मृत्यु किसने कर दी थी, तो कलचूरी चेदी नरेश कर्ण ने उसे पराजित कर दिया था, इससे उसकी मृत्यु हो गई थी। और जयपाल के बाद उसका पुत्र विग्रहपाल तृतीय जो एक हजार पचपन से एक हजार सत्तर ईस्वी तक राजा बना, एक हजार पचपन से एक हजार सत्तर तक उसने शासन किया था। पाल वंश की गद्दी तब तक संभाली थी विग्रहपाल तृतीय ने। अब विग्रहपाल तृतीय जो थे अपने राज्य को कलचूरी तथा चालुक्य आक्रमणों से सुरक्षित रख सकने में सफल रहा। किसी तरह जो विग्रहपाल तृतीय ने अपने राज्य को कलचूरी तथा चालुक्य आक्रमणों से सुरक्षित रखने में सफल तो हो गया, लेकिन दोस्तों ये जो उत्तराधिकारी है जितने भी महिपाल के बाद आए ये सब जो थे शक्तिशाली नहीं थे, इस प्रकार का है कि ये निर्बल शासक थे। अब विग्रहपाल तृतीय का जो विवाह हुआ था, विवाह कलचूरी नरेश कर्ण की कन्या यौवन श्री के साथ हुआ था। किसके साथ हुआ था? कलचूरी नरेश कर्ण की कन्या यौवन श्री के साथ हुआ था। अब विग्रहपाल के बाद जो है विग्रहपाल के तीन पुत्र हुए, महिपाल द्वितीय, सूरपाल, रामपाल। तो सूरपाल रामपाल हुए तो इन्होंने क्या हुआ, पाल वंशी गद्दी के लिए आपस में तीनों में संघर्ष होता है। जब तीनों में संघर्ष होता है तो महिपाल जो द्वितीय है दोनों को कारागार में कैद करके बंद कर देता है। उसके बाद बहबा महिपाल द्वितीय ने अपने दोनों भाइयों को देखो कारागार में डाल दिया।
चलेंगे दाल खा लेंगे।
अब दोस्तों आगे की तरफ बढ़ते हैं।
चने की दाल पंडित जी खाते हैं। चलो।
तो दोस्तों महिपाल द्वितीय ने क्या किया था, अपने दोनों भाइयों को कारागार में डाल दिया था।
साइकिल में बैठ के चलो।
तब दोस्तों महिपाल द्वितीय के समय में अशांति एवं अव्यवस्था बनी रही राज्य में।
साइकिल में बैठो, चलो।
अब क्या होता है, चासिके वर्त माहिष जाति के लोगों ने अपने नेता दिव्य दिव्योग के नेतृत्व में विद्रोह किया महिपाल द्वितीय के राज्य में।
साइकिल में बैठो, घूमो, फिरो, ऐश करो, बैठ के नहीं। और आओ, ऊपर बैठो।
तो उसने क्या किया, उसने महिपाल द्वितीय की हत्या कर दी, जिसमें महिपाल द्वितीय की पराजय होती है।
बच्चे भैया को राम राम।
इन दोनों, ये जो चासिके वर्त माहिष जाति के लोग थे, अपने नेता दिव्य दिव्यो दिव्य दिव्योग के नेतृत्व में विद्रोह किया, जिसमें महिपाल द्वितीय की हत्या हो गई। अब तथा क्या होता है, तथा उत्तरी बंगाल पर अधिकार कर लिया। किसने अधिकार कर लिया? दिव्योग। चासिके वर्त माहिष जाति के लोगों ने उत्तर बंगाल पर अधिकार कर लिया। अब क्या होता है, फिर दिव्य का जो दिव्य जो था, दिव्य का जो शासन है वो अपने भतीजे भीम को दे देता है। वो अपने उसके शासन की देखरेख करने के लिए अपने भतीजे भीम को देता है। अब क्या होता है, इसी समय जो है रामपाल ने किसी तरह अपने को कारागार से मुक्त कर लिया था।
बच्चे भाई को
अब दोस्तों ये रामपाल कौन था, तो रामपाल महिपाल द्वितीय का भाई था। दोस्तों मैंने बताया कि ये तीनों भाई महिपाल द्वितीय और रामपाल और सूरपाल, ये तीनों भाई थे। तीनों भाई में संघर्ष हुआ था गद्दी के लिए, जिसमें महिपाल द्वितीय ने रामपाल और सूरपाल को कारागार में डाल दिया था और उनके पिता का नाम विग्रहपाल द्वितीय था। तो दोस्तों आगे की तरफ पढ़ते हैं विग्रहपाल द्वितीय। और इसी तरह रामपाल ने क्या किया, किसी तरह अपने को कारागार से मुक्त कर लिया। अब जब कारागार से मुक्त कर लिया तो उसने क्या किया, राष्ट्रकूटों से सहायता ली, राष्ट्रकूट की राष्ट्रकूट की सहायता से उसने एक सेना तैयार की रामपाल ने।
बच्चे भैया गुड नाइट।
जब रामपाल ने सेना तैयार की तो रामपाल ने क्या कर दी, सेना तैयार करके भीम पर आक्रमण कर दिया।
आ जाओ। बेटी पट्टे का रोटी दो।
उसके बाद तो भीम पर आक्रमण करने के बाद उसने अपना जो उत्तरी बंगाल पर जो अधिकार कर लिया था चाची के वर्त माहिष जाति के लोगों ने, रामपाल ने भीम की तो हत्या कर दी और उसने क्या किया, अपने पैतृक राज्य में पुनः अधिकार कर लिया।
चित्रकूट के घाट में संकट की भीड़। तुलसीदास चंदन विषय तिलक करो रघुवीर। पढ़ो पट्टे भैया, पढ़ो।
पैतृक राज को तो वही उत्तरी बंगाल पर जिन्होंने अधिकार कर लिया था उसे उसने पुनः ले लिया तथा उत्तरी बिहार तथा संभवतः असम पर भी उसने विजय प्राप्त कर ली।
पढ़ो भैया, नमस्कार। जय जय राम।
इस प्रकार इस प्रकार 1120 ईस्वी तक रामपाल जो है शासन करता रहा। कुछ विद्वान जो है इसे ही पाल, उसे ही पाल वंश का अंतिम शासक मानते हैं, लेकिन अभिलेखों में अभिलेखों में रामपाल के बाद भी कुमारपाल तथा गोपाल तृतीय तथा मदन पाल के नाम मिलते हैं, जो अयोग्य एवं निर्बल शासक थे। और दोस्तों कहा गया है अभिलेख में कि मदन पाल ने ग्यारह सौ इकसठ ईस्वी तक राज्य किया था। कब तक किया था? ग्यारह सौ इकसठ ईस्वी तक राज्य किया था। तो दोस्तों अब पाल वंश के महत्व, पाल शासन के महत्व तथा पालकालीन कला पर थोड़ा प्रकाश डाल लेते हैं। तो दोस्तों चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पाल वंश का महत्व के बारे में पढ़ लेते हैं, पालकालीन कला। तो दोस्तों वीडियो थोड़ी बड़ी होती जा रही है, लेकिन सोच रहे इसी में सब पूरा टॉपिक क्लियर कर दें। तो पालों ने कब तक शासन किया था? तो 400 वर्षों तक पालों ने शासन किया था। पाल नरेश बौद्ध मतानुयायी थे।
पाल नरेशों ने बिहार और बंगाल में अनेक चैत्य विहार और मूर्तियां बनवाई थी। पाल नरेशों ने ब्राह्मणों को दान दिया तथा मंदिरों का निर्माण भी करवाया था। पालवंशी शासकों ने शिक्षा और साहित्य को भी प्रोत्साहन दिया। सोमवंशी उदंतपुर तथा विक्रमशिला में शिक्षण संस्थाओं की भी स्थापना करवाई थी पाल वंश के शासक ने। इनमें विक्रमशिला कालांतर में एक ख्याति प्राप्त अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय बन गया। इसकी स्थापना किसने की थी? तो धर्मपाल ने की थी। किसने की थी? धर्मपाल ने की थी। अब बारहवीं शताब्दी में यहाँ लगभग तीन हजार विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण करने आते थे। कहाँ लगभग? विक्रमशिला में। विक्रमशिला जो अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय बन गया था उसमें बारहवीं शताब्दी में तीन हजार विद्यार्थी पढ़ने आते थे। तो दोस्तों आगे की तरफ पढ़ते हैं। तीन हजार विद्यार्थी पढ़ने आते थे। तो दोस्तों जी ये, ये जो विक्रमशिला महाविद्यालय जो था यही जो है बाद में जाकर नालंदा विश्वविद्यालय के नाम से फेमस हुआ। उसके बाद जो है इसकी इसको मतलब नष्ट किसने किया था तो आपको पता होगा बख्तियार खिलजी ने नष्ट किया था। तो दोस्तों इस काल के मतलब पाल पाल काल प्रमुख विद्वानों पे संध्याकर नंदी का नाम भी उल्लेखनीय है। उन्होंने रामचरित नामक ऐतिहासिक काव्य ग्रंथ की रचना की थी। संध्याकर नंदी का नाम भी उल्लेखनीय है। उसने क्या किया था? रामचरित नामक ऐतिहासिक काव्य की रचना की थी। और संध्याकर नंदी का किस काल में है? किस काल में? पाल वंश के काल में। दोस्तों अन्य विद्वानों में किसका किसका हमें नाम मिलता है? हरिभद्र का, चक्रपाणी दत्त और वज्रदत्त आदि के नाम हम प्रसिद्ध हैं पाल वंश के कालों में। नालंदा विश्वविद्यालय, नालंदा, विक्रमशिला, उदंतपुरी, सोमपुरी आदि में उनके द्वारा बौद्ध विहार एवं भवन बनवाए गए थे। उनके द्वारा किनके द्वारा? पाल वंश के शासकों के द्वारा नालंदा, विक्रमशिला तथा उदंतपुरी, सोमपुरा आदि में बौद्ध विहार बनवाए गए थे। तारानाथ के अनुसार हमें क्या मिलता है? तारानाथ के अनुसार इस वंश के संस्थापक राजा गोपाल ने नालंदा में बौद्ध विहार बनवाया था तथा उसने सोमपुरी तथा उदंतपुरी में भी मठों का निर्माण भी करवाया था। तो दोस्तों जितने भी पॉइंट हैं इनको ध्यानपूर्वक आप सुनते जाइए और ये जो है आपके एमसीक्यू बेस्ड अगर आप बीए कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और सारनाथ लेक में क्या हमें मिलता है? सारनाथ लेख एक हज़ार सोलह ईस्वी से पता चलता है कि महिपाल ने काशी में सैकड़ों भवन एवं मंदिर स्थापित करने के लिए अपने भाइयों स्थिरपाल और वसंतपाल को रखा था तथा रामपाल ने रामावती नामक एक नगर बसाकर वहां भवन तथा मंदिर बनवाए थे। और आठवीं सदी के बाद धर्मपाल ने विक्रमशिला महाविहार की स्थापना करवाई तथा अनेक व्याख्यान कक्ष बनवाए। पालयुगीन भवन एवं स्मारकों के अवशेष पहाड़पुर, राजशाही बांग्लादेश की खुदाई में प्राप्त होते हैं। यहाँ से एक विशाल मंदिर का अवशेष मिलता है। इस मंदिर का निर्माण धर्मपाल के शासनकाल में करवाया गया था। तो दोस्तों अगर पूछा जाए पालयुगीन भवन तथा स्मारकों के अवशेष कहाँ की किस खुदाई में प्राप्त हुए हैं तो राजशाही बांग्लादेश से खुदाई में प्राप्त होते हैं। यहाँ से क्या प्राप्त होता है? विशाल एक मंदिर प्राप्त हुआ है।
मार्शल के अनुसार ये बात कर ले, मार्शल के अनुसार यह गर्भचैत्य से उत्पन्न था, जबकि आर डी बनर्जी ने इसे खुले छत वाला प्रकोष्ठ कहा है कि इसे जो मंदिर जो खुदाई में हमें प्राप्त हुआ उस, उसकी बात हो रही है यहाँ पे। पाल शासकों ने वर्धन वर्धमान जिले में भी मंदिर बनवाए थे। इस जिले के बरकर नामक स्थान पर मंदिरों का समूह है जिनका निर्माण दसवीं और ग्यारहवीं सदी में करवाया गया था। इस समूह में सिद्धेश्वर मंदिर सबसे अलंकृत है और ये जो मंदिर है ये ईंटों के बने हुए हैं। और तक्षण तक्षण कला के क्षेत्र में भी पालकालीन कलाकारों ने एक सर्वथा नवीन का सूत्रपात किया जिसे मगध शैली वंग कहा गया जाता है और तारानाथ इसे पूर्व भारतीय शैली की संज्ञा देते हैं। तो दोस्तों वीडियो जो है बहुत ज़्यादा बड़ी होती जा रही है, तो इसीलिए हम थोड़ा वीडियो को तेजी से पढ़ा रहे हैं। दोस्तों आप जो है लेकिन पॉइंट वाइज वाइज मैं सभी एक एक पॉइंट को रीड करूंगा, लेकिन आपको दो ध्यान से सुनना है और अगर आपको ज़्यादा ना हो तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर दोबारा से पढ़ सकते हैं। तथा इसका प्रवर्तक श्रीधीमान तथा वित्तपाल को मानते हैं। और बौद्ध, जैन तथा ब्राह्मण धर्म से संबंधित अनेक देवी देवताओं की मूर्तियां बनाई गई। ये बंगाल तथा ये बिहार तथा बंगाल के विभिन्न क्षेत्रों से हमें प्राप्त होते हैं। तो जैन, बौद्ध तथा ब्राह्मण धर्म से संबंधित जो देवी देवताओं की मूर्तियां कहाँ से प्राप्त हुई है, तो आप कहेंगे बिहार तथा बंगाल के विभिन्न क्षेत्रों से हमें प्राप्त हुई है। नालंदा, बोधगया, राजगृह, कुर्कीहार, भागलपुर, दिनाजपुर, पहाड़पुर आदि विभिन्न स्थानों से प्राप्त की गई बहुसंख्यक मूर्तियां जो है मूर्तियां कलकत्ता, पटना, लखनऊ तथा लंदन, पेरिस, बर्लिन आदि संग्रहालयों में सुरक्षित है। तो दोस्तों अगर पूछा जाएगा नालंदा, बोधगया, राजगीर, राजगृह, कुर्कीहार, भागलपुर, दिनाजपुर, पहाड़पुर आदि के विभिन्न स्थानों से जो प्राप्त की गई बहुसंख्यक मूर्तियां थी वो कहाँ कहाँ कौन से संग्रहालयों में सुरक्षित हैं, तो Calcutta, Patna, Lucknow, London, Paris, Berlin आदि संग्रहालयों में सुरक्षित है। तो दोस्तों आगे की तरफ बढ़ते हैं। पाल शैली की मूर्तियों में जो है किरीट, मुकुट, हार, कंगन, बाजूबंद आदि दिखाए गए। तो दोस्तों मूर्तियों में किरीट, मुकुट, हार, कंगन, बाजूबंद भी दिखाए गए। और बारहवीं शताब्दी के अंत में बंगाल का पाल राज्य सेन वंश के अधिकार में चला गया था। दोस्तों आप वीडियो को देखने के साथ साथ हमारे चैनल स्वास्थ्य एजुकेटर को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आप, आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो टाइम पर मिल सके। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करते चलें। तो दोस्तों पाल वंश के शासकों पर एक बार फिर से नजर डाल देते हैं पुनः। तो पाल वंश का पहला शासक था गोपाल, जिसने इसकी जिसको इसका संस्थापक माना जाता है। तो उसने सात सौ पचास ईस्वी से सात सौ सत्तर ईस्वी तक शासन किया था। गोपाल के बाद उसका पुत्र पुत्र धर्मपाल जो होता है उत्तराधिकारी होता है पाल वंश का। पाल वंश धर्मपाल की पत्नी का नाम हमें रन्ना देवी प्राप्त होता है और धर्मपाल जो है सात सौ सत्तर ईस्वी से आठ सौ दस ईस्वी तक शासन करता है। धर्मपाल के बाद उसका पुत्र देवपाल देवपाल पाल वंश का पाल वंश के शासक के न्यूज़ के हाथ में आ जाती है। तो देवपाल जो है 810 ईस्वी से 850 ईस्वी तक शासन करता है। देवपाल के बाद उत्तराधिकारी, पाल वंश का उत्तराधिकारी विग्रहपाल होता है और विग्रहपाल जो है 850 ईस्वी से आठ सौ चौवन ईस्वी तक शासन होता है। और उसके बाद विग्रहपाल के बाद उसका पुत्र नारायण पाल जो आठ सौ चौवन ईस्वी से नौ सौ आठ ईस्वी तक शासन करता है। और ये जो विग्रहपाल थे, नारायण पाल थे, इन्होंने थोड़े थोड़े समय के लिए पाल वंश की भागदौड़ अपने हाथों में ही थे, क्योंकि विग्रहपाल और जो नारायण पाल थे ये संन्यास की तरफ जो है ज्यादा अग्रसर रहे हैं। तो उसके बाद नारायण पाल के बाद जो है अस्सी वर्षों तक राज्यपाल गोपाल द्वितीय और विग्रहपालों के हाथों में पाल वंश की पाल वंश की भागदौड़ आ गई तथा इनके हाथों में पाल वंश का राज जो पाल थे, राजपाल और गोपाल द्वितीय जो थे निर्बल शासक थे। और विग्रहपाल द्वितीय के जब तक हाथों में शासन की बागडोर आई तब तक जो था राज अधिकतर राज्य उत्तरी जो सिर्फ बिहार बिहार बचा था और बाकी सब जो है शत्रुओं ने छीन लिया था। इन राज्यपाल और गोपाल द्वितीय और विग्रहपाल द्वितीय जो जो शासन था 908 ईस्वी से नौ सौ अट्ठासी ईस्वी तक इन तीनों के बारे में हमें जानकारी मिलती। अब उसके बाद जो है महिपाल प्रथम के हाथों में पाल वंश की बागडोर आती है तो वो उत्तराधिकारी बनता है। उसके बाद जो ये शासक रहता है, देवपाल के बाद यही शासक रहता है जो पाल वंश से अपने पूर्वजों के साम्राज्य को छीनता है। और जो महिपाल प्रथम है नौ सौ अट्ठासी ईस्वी से एक सौ अड़तीस ईस्वी तक शासन करता है। तो महिपाल प्रथम के बाद उसका उत्तराधिकारी जयपाल होता है जो एक सौ अड़तीस ईस्वी से एक सौ एक सॉरी एक हजार अड़तीस ईस्वी से एक हजार पचपन ईस्वी तक शासन करता है। जयपाल के बाद उसके पुत्र उत्तराधिकारी उसका पुत्र उत्तराधिकारी बनता है जो विग्रहपाल द्वितीय होता है। विग्रहपाल द्वितीय की पत्नी का नाम हमें यवनश्री प्राप्त होता है जो और विग्रहपाल द्वितीय का शासन कब से होता है? एक सौ एक हजार पचपन ईस्वी से एक हजार सत्तर सत्तर ईस्वी तक होता है। तो दोस्तों उसके बाद विग्रहपाल द्वितीय के बाद इसके तीन पुत्र होते हैं, सूरपाल, महिपाल द्वितीय और रामपाल। रामपाल जो तीनों पुत्रों में क्या होता है, गद्दी के लिए संघर्ष होता है। तो ये क्या महिपाल जो द्वितीय होता है वो इस संघर्ष में जो होता है जीत जाता है। तो क्या करता है, सूरपाल और रामपाल को कारागार में डाल देता है। और जब कारागार में डाल देता है तो महिपाल महिपाल द्वितीय को जो है एक चौकित वर, चौकित वर्ष नामक जाति के जो लोग होते हैं दोस्तों जो वो वो क्या करते हैं इसको इस, इसको हरा देते हैं, तो जिससे इसकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद रामपाल जो है इसी अवसर का लाभ उठाकर वो कारागार से भाग उठता है और जो जिससे इसके भाई का वध किया होता है उससे पुनः अपना साम्राज्य छीन लेता है। उस, उसके बाद जो है रामपाल के बाद जो है इस शासन को कौन चलाता है, तो रामपाल को वैसे तो बुद्धवान कहते हैं कि ये पाल वंश का अंतिम शासक था, लेकिन अभिलेखों में, में तीन और राजकुमारों के नाम मिलते जो होते हैं कुमारपाल और दूसरा कुमारपाल, उसके बाद गो, गोपाल तृतीय तथा उसके बाद मदन पाल का नाम हमें मिलता है अभिलेखों के अनुसार। तो दोस्तों अगर अभिलेखों के अनुसार पाल वंश के अंतिम शासक की बात करें तो मदन पाल होगा, अर्थात राम, रामपाल ही पाल वंश का अंतिम शासक था विद्वानों के अनुसार। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल स्वास्थ्य एजुकेटर को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। तो दोस्तों thanks for watching my video. नमस्कार।